हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? नवरात्रे आने वाले हैं और नवरात्रों में हम लोग सब व्रत करते हैं, इसलिए आज हम व्रत से ही रिलेटेड रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं, जो बनाने में बहुत ईजी है और खाने में बहुत यूनिक सी रेसिपी है। फिर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने साबूदाने को कढ़ाई में डाल लिया है। लो फ्लेम पर हम इसको करीब एक से दो मिनट तक इस प्रकार से रोस्ट करेंगे। दो से तीन मिनट इस प्रकार से रोस्ट करने के बाद, ठंडा होने के बाद हम इसको मिक्सी के जार में डालकर इसका एक बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट पाउडर इसका बनकर तैयार हो गया है। अब हम इस पाउडर को एक बाउल में निकाल लेंगे। बाउल में इस प्रकार से पाउडर को निकालने के बाद हमने यहाँ पर दो बॉयल आलू लिए हैं, जिनको हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। इस प्रकार से हम जो साबूदाने का आटा है उसके अंदर आलू को मिक्स कर देंगे। साथ ही हम व्रत के अकॉर्डिंग इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। हमने यहाँ पर व्रत वाला जो सेंधा नमक होता है वो यहाँ पर डाला है। साथ में हरी मिर्च का पेस्ट डाला है। अगर आप धनिया खाते हैं व्रत में तो धनिया भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ में हमने जीरा डाला है, गरम मसाला। अगर आप हींग चाहते खाते हैं तो आप हींग भी इसमें ऐड कर सकते हैं और जो हरी मिर्च है उसको आप अगर ज़्यादा तीखा खाते हैं तो इसमें और हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। इस प्रकार से बिना पानी की हेल्प से हमने इसका डो बनाकर तैयार कर लिया है। साथ में हमने ऊपर से इसमें वन टीस्पून ऑयल डाला हो। इस प्रकार से आटे को लगाकर हम करीब आधा घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। आधा घंटा हो गया है फ्रेंड्स, अब हम पूरियाँ बनाकर इसकी तैयार कर लेंगे। इस प्रकार से हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। दूसरी ओर हमने गैस पर ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया है। जैसे नॉर्मल पूरी बनाने के लिए हमने ऑयल को गर्म करते हैं, सेम उतना ही ऑयल को हमने गर्म करना है। इस प्रकार हल्का हल्का ऑयल लगाकर हम जैसे आटे की पूरियाँ बनाते हैं, सेम उसी प्रकार से इसकी पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। सभी पूरियों को हम बनाकर रख लेंगे और बाद में सभी को डीप फ्राई कर लेंगे। इस प्रकार से ये जो साबूदाने की पूरियाँ होती हैं, ये खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। इनका टेस्ट बहुत ही इमेजिन होता है। आप इनको नॉर्मली ऐसे भी खा सकते हैं या फिर दही चटनी या फिर जीरा आलू के साथ भी हम इनको व्रत के टाइम पर खा सकते हैं। मेन क्या होता है, व्रत के टाइम पर हमें, हम ज़्यादा ऑयली खाना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि ऐसा करने से बार बार बहुत ज़्यादा प्यास लगती है। लेकिन साबूदाने की इन पूरियों में डीप फ्राई करने के आते बिल्कुल भी इनके अंदर ऑयल नहीं भरता है, बिल्कुल फुली फुली पूरियाँ बनकर तैयार होती हैं। हमारे जो हमने आटे की हम पूरियाँ बना रहे हैं उसमें आलू मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा डाला है क्या, ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाए। अगर आप चाहें तो आलू थोड़ा इसमें कम डाल सकते हैं, फिर जो इसके किनारे हल्के हल्के फटे हुए आपको लग रहे हैं वो नहीं लगेंगे और बिल्कुल परफेक्ट पूरियाँ बनकर तैयार होंगी। वैसे जो मैंने आलू ज़्यादा डाला है, उसके बाद भी सभी फूलियाँ, पूरियाँ पूरे तरीके से फूली हुई हैं और बहुत अच्छी खाने में लगती हैं। ये आप एक बार नवरात्रों में इस बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इन पूरियों की फ्रेंड्स एक ख़ास बात और भी है, एक तो इसमें ऑयल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं होता है, दूसरी चीज़ इनको खाने के बाद लंबे समय तक भूख नहीं लगती है। आप एक बार इस रेसिपी को अपने घर में नवरात्रों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। ऐसी मज़ेदार रेसिपी हम आपके लिए हमेशा लाते रहेंगे फ्रेंड्स। तब तक के लिए बाय बाय।